नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आचार्य एकदेव। आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है आप लोग कुशल मंगल से होंगे, स्वस्थ होंगे और प्रसन्न होंगे। आज हम बात कर रहे हैं सेना के सेनापति मंगल का राशि परिवर्तन मकर राशि से अब कुंभ राशि में गोचर करने जा रहे हैं। मित्रों, मंगल देव अपनी राशि को बदल रहे हैं। यह अपनी उच्च राशि से निकलकर शनि देव की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में गोचर करने जा रहे हैं। यहाँ मंगल देव यहाँ मंगल देव पंद्रह मार्च से बाईस पंद्रह मार्च से तेईस अप्रैल तक यहीं गोचर करेंगे। तेईस अप्रैल 2024 तक रहेंगे। यहाँ पर यहाँ पर जो है शनिदेव के राशि में मंगल जो है रहेंगे, पर शनि मंगल के साथ रहेंगे। शनि की राशि में मंगल और इनके साथ होने से कहीं-कहीं लड़ाई झगड़ों का माहौल बन सकता है, जैसे कि भूकंप जैसी घटनाएं या कोई शोक संदेश आपको मिलने मिल सकते हैं। शनि मंगल के साथ 31 मार्च तक शुक्र भी रहेंगे, इसीलिए शनि मंगल का प्रभाव कुछ लग्नों के लिए अच्छा, कुछ के लिए बुरा रहेगा। सभी लग्नों पर इनका क्या प्रभाव रहेगा, मैं पूरे जानकारी इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। मंगल करेंगे दंगल सात राशि को तो जबरदस्त लाभ मिलेगा और सूर्य राहु का भी युति है, एक दिन पहले हुआ है और दूसरे दिन सेनापति मंगल का भी गोचर मकर राशि से कुंभ राशि में होना है। तो सर्वप्रथम हम बात करेंगे मेष लग्न वाले जातकों को ये कुंभ राशि में शनि मंगल के साथ क्या प्रभाव सभी लग्नों पे देंगे। तो मंगल के मेष राशि, मेष लग्न से शुरुआत करते हैं। मेष लग्न के जातकों को संकट, <clears throat> मेष लग्न के लोगों के संकट कम होंगे, पैसे आएगा और पारिवारिक जीवन में शांतिपूर्ण होगा। कार्यों में सफलता भी तय है। आय के साधन बढ़ेंगे, नौकरी में ग्रोथ होगी। अगर आप जीवन में कुछ परिवर्तन चाहते हैं तो यह समय अच्छा है। घर के बड़े सदस्यों से प्रेम पूर्वक रहें, खास तौर पर बड़े भाई के साथ मतभेद न रखें। विद्यार्थियों के लिए समय उच्च होगा। अब बात करते हैं वृषभ लग्न और वृषभ राशि के जातकों के। तो वृषभ राशि के जातकों के लिए तो मंगल तो दंगल करेंगे। पावरफुल समय वृषभ राशि के लिए गोल्डन पीरियड शुरू हो गया है। वृषभ लग्न और वृषभ राशि के जातकों को Mangal Ka Gochar Kumbh Rashi me शनि और मंगल की युति से वृषभ लग्न वृषभ राशि को सुख समृद्धि में वृद्धि होगी। आय के नए नए साधन प्राप्त होंगे, नई संपत्ति खरीद सकते हैं। परिवार में सुख शांति का माहौल होगा। विदेशी कंपनी या विदेशी क्लाइंट से आपको लाभ मिलेगा। हो सकता है आपको विदेशी कंपनी में अगर जॉब के लिए आपने अप्लाई कर रखे हैं तो वो आपका कंफर्म हो जाएगा, आपको विदेश जाने का योग बन रहा है और, और <clears throat> के ऑफर मिल सकते हैं। प्रमोशन होने के योग्य भी बन रहे हैं। अगर किसी पॉलिटिक्स से आप जुड़े, राजनीतिक से जुड़े हुए हैं तो आपको पार्टी से कहीं बड़ी आपको जिम्मेदारी मिल सकता है। अगर सेना में हैं तो हो सकता है आपका प्रमोशन हो सकता है और ये अचानक होगा, लेकिन सारा चीज तो आपका अच्छा होगा, लेकिन साथ में शनि मंगल की युति से जब भी आप ड्राइव करें या जब भी आप कोई गाड़ी वाहन मोटर बाइक चलाएं तो आप सावधान होकर के चलाएं, ओवरटेक ना करें। अब बात करते हैं मिथुन लग्न मिथुन राशि के जातकों का। मिथुन लग्न मिथुन राशि के जातकों के लिए नवम भाव में गोचर करते हुए मंगल का प्रभाव आपको सफलता प्रदान करेगा। आपको लोगों के कि आपका काम बनते बनते रुक गया, लेकिन निराश ना हो, अंत आपको सफलता मिलेगी। आपके द्वारा किए गए कार्यों और निर्णयों की प्रशंसा होगी। यात्रा के योग बन रहे हैं। परिवार में छोटे भाइयों के साथ संबंध बनाकर रखें, खर्च कम करें। आर्थिक तंगी आ सकती है। आपका भाग्य अच्छा होगा। आय के नए नए स्रोत बनेंगे और आपके लिए अच्छा समय रहेगा। कर्क लग्न कर्क राशि में कर्क लग्न कर्क राशि के जातकों का Mangal Ka Gochar कर्क लग्न वाले के लिए ज्यादा शुभ नहीं है। स्वास्थ्य का आप ध्यान रखना होगा। कार्य क्षेत्र में भी सिर्फ काम पर ध्यान दें। वाद विवाद और झगड़े से आप दूर बनाकर रखें रखें दूर <clears throat> दूर हुआ दूरी बनाकर रखें। धन वापस मिलने की उम्मीद दिख रही है। आपके आय के साधन बढ़ेंगे। अगर लोग आपके को नीचे दिखाने के प्रयास कर सकते हैं, सावधान रहें। परिवार से विवाद हो सकता है। कुल मिलाकर ये गोचर आपके लिए तनाव चुनौतियों लेकर आएगा और आपके लिए यही रहेगा क्योंकि नित्य जो है शिवालय में जाएं और वहाँ पे शिवालय में भोलेनाथ को जल चढ़ाएं और हनुमान चालीसा का हनुमान मंदिर में जा कर के आप हनुमान चालीसा और बजरंग बली का का पाठ करें और चमेली का तेल का दीपक जलाएं और उसमें थोड़ी सिंदूर डाल के और तेल सिंदूर भी चढ़ाएं। सिंह लग्न और सिंह राशि के जातकों के जातकों को मंगल का शनि की राशि में गोचर और शनि मंगल की युति का प्रभाव। सिंह लग्न वाले को जीवन साथी के साथ झगड़ा हो सकता है। कोई छोटी मोटी लड़ाई आपको परेशानी में डाल सकती है या आपकी जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब रहेगा। आर्थिक लाभ के योग दिख रहे हैं। ससुराल पक्ष से रिश्ते बनाकर रखें। शादी के लिए अगर रिश्ते ढूंढ रहे हैं तो इसमें विलंब हो सकता है, थोड़ी देरी हो सकता है। कन्या लग्न और कन्या राशि के जातकों को मंगल का प्रभाव, क्रोध पर कंट्रोल रखें। आपके दुश्मन आपको परेशान कर सकते हैं, लेकिन उनकी हार होगी। किसी को उधार देने से आप बचें। विदेशी कंपनी से जॉब आपको जॉब का ऑफर आ सकता है। अपनी योजनाएं लोगों से शेयर ना करें। कोर्ट कचहरी के मामले में निर्णय आपके पक्ष में आ सकते हैं। धन मिलने के योग दिख रहे हैं। आप जो भी काम करें, काम होने के पूर्व आप किसी को ना बताएं। अगर आप बताएंगे तो आपको विलंब हो सकता है या आपके हाथ से काम फिसल सकता है। तुला लग्न और तुला राशि के जातकों को जातक मंगल का प्रभाव, आपको संतान पक्ष को कष्ट मिल सकता है। ऑफिस में भी वाद विवाद हो सकता है। आपके जूनियर आपसे भी टकराव हो सकता है। विद्यार्थियों को अच्छे नंबर लाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। सामाजिक पद प्रतिष्ठा बढ़ सकती है। धन संबंधी परेशानी हो सकती है। अब बात करते हैं वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि। आप वृश्चिक लग्न वृश्चिक राशि के जातकों, आपके सुख बढ़ेंगे। माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। आपके काम बढ़ेंगे। व्यर्थ की दौड़ भाग भी हो सकती है। आय के नए स्रोत बढ़ेंगे। मकान या घर खरीदने के योग बन रहे हैं। घर में झगड़े की कलह के वजह से आपके मानसिक अशांति हो सकती है, आपके शांति भंग हो सकती है। अब बात करते हैं धनु लग्न धनु राशि के जातकों के लिए मंगल का प्रभाव। मंगल आपका जो पंचमेश और पंचमेश आपके हैं, वो पंचमेश आपके त्रिक भाव में यानी तीसरे भाव में पराक्रम भाव में न्याय शनि देव के साथ गोचर कर करेंगे और इसका प्रभाव आपके ऊपर, मंगल का प्रभाव आपको सफलता दिलाएगी।
कठिन परिस्थितियों में भी आप आसानी से जीत मिलेगी। अपनी योजनाएं गोपनीय रखते हुए कार्य करें तो सफलता जल्दी मिलेगी। छोटे भाई के साथ आप अपने रिश्ते को अच्छे रखें, किसी को किसी को उधार ना दें, वरना अगर आप किसी को इस वक्त उधार दे दिए तो वह धन वापस मिलने के लिए कठिनाई दिख रहा है, आप फंस सकते हैं। अब बात करते हैं मकर लग्न। मकर लग्न के लिए मंगल का कई प्रभाव दिखाएंगे। आपके स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। वाणी पे आपको कंट्रोल, अपनी वाणी पे आप कंट्रोल रखें। प्यार से किसी से बात करें तो प्यार से बात करें। कटु भाषा का प्रयोग कदापि ना करें। धन की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। उधार दिया हुआ पैसा भी वापस मिल सकता है। वर्क प्लेस पर राजनीतिक का शिकार होने से आप बचें। कोर्ट कचहरी के चक्कर में ना फंसें। बाहर ही मामले को सुलझाना समझदारी होगी। प्रेम संबंध अच्छे होंगे। नई संपत्ति खरीदने के योग्य भी है। कुंभ लग्न, कुंभ लग्न मंगल लग्न में कुंभ लग्न के जातकों को आपके ही लग्न में Mangal Ka gochar प्रभाव। मंगल आपके लग्न में कुंभ गोचर आपके लिए मिला जुला रहेगा। आपको गुस्सा ज्यादा आ सकता है, आपके अंदर चिड़चिड़ापन आ सकता है, निगेटिव बात आपको बार-बार परेशान करेंगे और आपके स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां आ सकती है। खर्चे बढ़ेंगे और चिंता भी बढ़ेगी। हालांकि आपका ऊर्जा और आय के साधन बढ़ेंगे और आपके द्वारा किए गए काम की प्रशंसा होगी। आपका वर्चस्व बढ़ेगा और आपके मान सम्मान बढ़ेंगे, जिम्मेदारियां भी बढ़ेगी।
बढ़ेगी। मंग मीन लग्न और मीन राशि, लग्न से आपके बारहवें भाव में गोचर करते हुए मंगल का प्रभाव आपके लग्न के लिए सामान्य होगा। कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव होगा, आर्थिक तंगी भी हो सकती है। जमीन जायदाद खरीदने के योग बन रहे हैं। उधार लेते या देने से आप बचें। आपके शत्रु रहेंगे और आपके जीत मिलेंगे, सांसारिक सुख मिलेंगे। और ये तो मंगल का है, अभी सूर्य का भी गोचर जो मीन राशि में है, तो कहने का है क्योंकि अभी समय जो है पंद्रह मार्च से बहुत लोगों के लिए अच्छा समय नहीं है। खास तौर पे आप किसी से कर्ज लेना या कर्ज देना या किसी कोर्ट कचहरी झगड़े से, विवाद से आप बचे, झूठी गवाही से आप बचेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। इस वक्त आप सब शिव द-, <clears throat> शिवालय में जा कर के प्रत्येक दिन जल चढ़ाएं और हनुमान चालीसा का और बजरंग बाण का पाठ करें। सुबह सूर्य उदय से पूर्व उठ जाएं और नित्य कर्म करके भुवन भास्कर सूर्य देव को अर्घ दें। इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी और आपकी रक्षा होगी। इसी के साथ अपनी वाणी को मैं यहीं पे विराम देता हूँ। अगर चैनल को पे आप नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने मित्रों को भी शेयर करें। इसी के साथ प्रेम से बोलिए राधे राधे, राधे राधे, राधे राधे। ओम शिवाय नमः, ओम शिवाय नमः, ओम।